हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी न्यू सीरीज के अंदर, जहां पे हम पूरा बेसिक्स टू लेके एडवांस तक पूरा Share market सीखेंगे। आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। अगर आप मार्केट में न्यू हैं तो भी आपको काम आएगा, अगर आप मार्केट में पुराने हैं तो भी काम आएगा। बहुत सारे कंसेप्ट इसमें ऐसे होंगे जो आपने बेसिक से शायद पहले ना पढ़े होंगे या फिर इस तरह से ना पढ़े होंगे जिस तरह मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो इसको पूरा देखना है। तकरीबन आठ से लेकर नौ वीडियो की ये सीरीज होगी। मैंने आपको बताया था कि मैं अपने एक स्पेशल डे पे आपको एक गिफ्ट देने वाला हूँ, तो आज ये हमारा वीडियो फर्स्ट लॉन्च हो रहा है। बाकी के वीडियो आपको डेली मिलते रहेंगे, सारे शेड्यूल हो चुके हैं, आप एक बार चैनल में जाके देख सकते हैं। ठीक है सर, तो सबसे पहले हम बिना कोई देरी के काम स्टार्ट करते हैं। हमारा एक वर्ड देखिए, Stock Market. सबसे पहले इसको ही डिकोड करते हैं। स्टॉक, इसको हम और कुछ भी बोलते हैं शेयर। हम पहले इस वर्ड को आज आज इस चीज में, आज इस वीडियो में एक ही चीज डिफाइन करेंगे कि इस वर्ड का मीनिंग क्या है, क्योंकि आप इसका मीनिंग समझ गए तो आपका 90% काम खत्म हो जाएगा। दूसरी बात, इस वीडियो के बाद आप किसी भी बंदे को मस्त काउंटर कर पाएंगे जो बंदा बोलता है कि मार्केट तो क्या है, मार्केट तो गैम्बलिंग है, मार्केट तो जुआ है, यहाँ पे तो पैसा डूबता ही डूबता है। उन सभी लोगों को आप काउंटर कर पाएंगे कि एक्चुअली मार्केट चीज है क्या। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको डिकोड करने का। अब मान लीजिए यहाँ पे एक पर्सन है जिसका नाम है रवि। रवि भाई साहब को क्या करना है, रवि भाई साहब ने मस्त एक कैफे ओपन किया है। उस कैफे में उन्होंने पांच लाख रुपए निवेश किए हैं। एक पांच लाख रुपए का एक मस्त कैफे उन्होंने मुंबई के अंदर खोला है। मान लीजिए नहीं खुलता पांच लाख में, लेकिन मान लीजिए खोला है। अब उसमें उनको मस्त मंथली टेन परसेंट प्रॉफिट हो रहा है। टेन परसेंट यानी कि पचास हजार रुपये मंथली मस्त कमा रहा है। अब उन्होंने एक बार शार्क टैंक देख लिया, उनको मन हुआ कि अरे भाई साहब मैं भी अपने बिजनेस को ग्रो कर सकता हूँ, इतना अच्छा मेरा बिजनेस है, मेरे को इतना बढ़िया से एक सौ बीस टका का रिटर्न देता है, तो मैं भी ये बिजनेस ओपन करता हूँ, मतलब मैं भी इसको एक्सपांड करना चाहता हूँ, एक कैफे नहीं इसको और बनाता हूँ, मैं अपनी ब्रांड बिल्ड करना चाहता हूँ कि जो मेरा रविश कैफे करके ब्रांड है उसको मैं बिल्ड करना चाहता हूँ। लेकिन चीज़ क्या है कि मंथली पचास हज़ार कमा रहे हैं। अब इनको दूसरा कैफे ओपन करना है, मान लीजिए दूसरी किसी जगह पे, तो मान लीजिए पाँच लाख रुपए और चाहिए। अब इस पचास हज़ार की इनकम में इनके एक्सपेंसेस भी हैं, जैसे रेंट जाता है, सैलरी जाती है, ये जाता है, वो जाता है, यानी कि मान लीजिए मंथली उनको बचता है बीस हज़ार रुपये नेट में। अब मंथली का बीस बचता है, एक साल में कितना बनेगा, दो लाख चालीस हज़ार बचेगा। अब उनको नया कैफे खोलना है तो पाँच लाख तो मिनिमम लगेगा ही। तो अब रवि भाई साहब को पाँच लाख रुपए की ज़रूरत है। पाँच लाख उन्होंने डाले हुए हैं ऑलरेडी, उनका एक कैफे ऑलरेडी बना हुआ है, समझिएगा पूरा। अभी उनको एक और पाँच लाख रुपए की ज़रूरत है। अब उनके पास कौन कौन से तरीके ये पाँच लाख रुपए डालने के, आप एक मिनट वीडियो पॉज कीजिए, आपको जो भी तरीके दिमाग में आ रहे हैं इस पाँच लाख रुपए लाने के, वो एक बार कमेंट में लिख दीजिए, वीडियो पॉज करके ईमानदारी से। <clears throat> चलिए देखते हैं। अब ये पाँच लाख रुपए लाने के इसके पास कई तरीके। सबसे पहला तरीका क्या हो सकता है कि भाई वो किसी दोस्त को पकड़े, जैसे इसकी कोई दोस्त है रवीना करके, उसने उसको बोला कि बहन सुनो, मेरा ये कैफे है, मेरे को इसको एक्सपांड करना है, मेरे को पचास पाँच लाख रुपए की जरूरत है, अगर तू इसको निवेश करना चाहते तो मुझे बोल, उधार नहीं चाहिए, उधार चाहिएगा तो मैं जाऊंगा बैंक के पास। तो रवीना बोलती है देखता हूँ चलना। तो इसको क्या लगता है कि भाई पहले बैंक से बोल के रखो, तो ये गया बैंक के पास और बैंक से इसने पाँच लाख रुपए ले लिए पंद्रह टके के ब्याज के ऊपर सालाना। तो ये तरीका हुआ एक कि उसने बैंक के पास से क्या लिया, लोन लिया। लोन को हम मार्केट की भाषा में दूसरा वर्ड यूज करते हैं डेट। इसमें B साइलेंट है तो डेप्ट मत पढ़िएगा, डेट पढ़िएगा, D E B T debt, ठीक है। यानी कि जब भी आप डेट वर्ड सुने कि इस कंपनी पे इतना डेट है, इंडिया पे इतना डेट है, इस इंसान पे इतना डेट है, इसका मतलब इसके ऊपर इतना कर्जा है, लोन है। डेट का सिंपल मतलब होता है कर्जा। तो इसने बैंक से लिया। अब इसने बैंक से लेके, सी समझिएगा, बैंक से लेके इसने मस्त दूसरा कैफे भी ओपन कर दिया, यानी कि के पास दो कैफे हो गए। मालिक कौन है यहाँ पे? दोनों कैफे का मालिक कौन है? मालिक है रवि। मैं ये कह सकता हूँ हंड्रेड परसेंट जो भी प्रॉफिट होगा उसका मालिक कौन होगा? मालिक होगा रवि। बात सही है, बिल्कुल सही है साहब। कितने कैफे हो गए? एक और एक दो, एक मुंबई में खोला, एक गुजरात में खोला, बात हो गई। इसमें बीस हजार आ रहे हैं, बीस हजार इसमें मान लो आने लगे, मस्त चालीस हजार का प्रॉफिट हो रहा है। अब इसको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, बैंक को कोई फर्क पड़ रहा है क्या? बैंक को क्या मतलब, बैंक को उसका मंथली ईएमआई चाहिए with interest. Am I right और रॉन्ग? अगर आपने किसी के पास से लोन लिया है, उसको क्या चाहिए? सिर्फ मंथली उसका जो डिसाइड किया हुआ इंटरेस्ट रेट है उसको वही चाहिए। उसको और कोई मतलब है कि आप इस पांच लाख का दो दिन के अंदर पचास लाख बना दो, छब्बीस दिन के इक्कीस दिन के अंदर लक्ष्मी चिट में डाल के पैसा डबल कर दो, उसको कोई मीनिंग है इससे? आंसर इज नो. उसको क्या चाहिए? उसको उसका इंटरेस्ट ईएमआई चाहिए। आप चाहे उस पैसे को जला दो या फिर कुछ भी कर दो, उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको चाहिए उसका मंथली इंटरेस्ट। बात सही है। ये हो गया पहला तरीका। दूसरा तरीका यहां पे मान लीजिए रवीना मान गई, मान गई, मान लीजिए हसीना मान गई, तो रवीना मान गई कि चलो कोई बात नहीं, ये अभी ये तरीका खत्म हो गया कि अब बैंक के पास जाना ही नहीं पड़ा। बैंक, मैं वापस इसे लिख देता हूं कि रवि के पास एक मस्त कैफे है, पांच लाख उन्होंने डाले थे, बीस हजार का मस्त प्रॉफिट चल रहा है, ये कैफे नंबर वन। उसको दूसरा कैफे खोलना है, पांच लाख की आवश्यकता है। अब यहाँ पे जा रहा है रवीना के पास और रवीना ने बोला कि यस यस माय फ्रेंड, मैं तेरे को पांच लाख रुपए तेरे धंधे के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हूं। लोन नहीं दे रहा भाई, भागीदारी कर रहा है कि मैं तेरे को कर रहा हूं, चल। तो रवीना ने पांच लाख रुपए दिए, बात सही है। और इस भाई साहब ने इस पांच लाख रुपए लेके क्या किया, ये पांच लाख रुपए लेके भी इसने क्या किया, यहाँ पे पहले मुंबई में होटल थी कैफे, अब खोल दिया गुजरात के अंदर, यहाँ भी ट्वेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट आ रहा है। लेकिन आप बोलेंगे कि जैसे बैंक में था कि बैंक वाले को इसके प्रॉफिट से घंटा फर्क नहीं पड़ता, उसको तो उसका ईएमआई चाहिए, इंटरेस्ट चाहिए। लेकिन रवीना को किसी चीज से फर्क पड़ता है क्या? रवीना को कोई फिक्स इनकम मिलेगी क्या? बैंक को जो फिक्स इनकम मिल रही थी इंटरेस्ट की, इसको फिक्स इनकम मिलेगी क्या? नहीं। रवीना ने बोला कि मैं तो यहां पे तेरी पार्टनर हूं, तो तेरे प्रॉफिट और तेरे लॉस से मुझे फर्क पड़ता है, बोलते ना फर्क पड़ता है, तो बस फर्क पड़ता है इससे भी। तो यहां पे क्या हुआ, पांच लाख डाले रवि भाई साहब ने, पांच लाख डाले रवीना भाई साहब ने, टोटल हुआ दस लाख रुपए का कैपिटल। पांच लाख रवि का, पांच लाख रवीना का, दोनों का कितना पार्टनरशिप हुआ, पचास पचास टका दोनों का यहाँ पे पार्टनरशिप हुआ इस रविश कैफे के अंदर। एम आई राइट और रॉन्ग? यहां तक समझ आया? यानी कि जो भी प्रॉफिट और लॉस होगा उन दोनों में उसकी पचास पचास टका भागीदारी होगी। यानी कि मान लीजिए ये कैफे दो मिलके महीने के चालीस हजार कमा रहे हैं, तो बीस रवीना को जाएगा, बीस रवि को जाएगा। एक कैफे मान लीजिए चालीस हजार जो रवि ने खोला था, रवि के खुद के पैसे से, उसने चालीस हजार आ रहे हैं। रवीना का पैसे जो खुला था, जो कैफे रवीना के पैसों से खुला था, उसके अंदर मान लीजिए बीस हजार का आ रहा है प्रॉफिट। तो यहां पे क्या होगा, यहां पे ऐसा होगा कि रवीना के पैसे जो कैपिटल खुला उसमें हाफ परसेंटेज रहेगा, इसमें नहीं रहेगा, नहीं, दोनों का मिलके ही होगा कि साठ हजार रुपए कमाए हैं, तीस जाएगा रवि को, तीस जाएगा रवीना को। इसी को तो बोलते हैं पार्टनरशिप, भागीदारी। एम आई राइट और रॉन्ग? बैंक के पास से जब लोन लिया तब क्या था कि हंड्रेड परसेंट क्या था, रवि के पास था शेयर, यानी कि हंड्रेड परसेंट कंपनी का मालिक रवि था। एम आई राइट और रॉन्ग? यहां पे रवि की पार्टनरशिप छूट गई, लेकिन यहां पे चीज क्या है कि रवि को कोई इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ता, माथे पे कोई सरदर्द नहीं है सोते वक्त कि महीने के एंड में पैसे कहां से आएंगे लोन को देने के लिए, बैंक को देने के लिए। यहां पे तो क्या है, रवीना ने रिस्क लिया है, रवीना के पास रिवॉर्ड भी है कि पैसा बड़ा भी बन सकता है। बैंक के पास तो फिक्स इनकम आएगा, इसके पास कोई फिक्स नहीं। अगर ये चल गया, ब्रांड बन गया, कोई फूड ब्लॉगर आके उसको प्रमोट कर दिया, लोग पीछे पड़ गए, काम हो गया, ये तो उड़ जाएगा मस्त, पचास रुपए का वड़ा पाव जैसे ही उड़ गया था। सही है गलत है? अब मान लीजिए कि भाई साहब रवि ने बोला रवीना को, लेकिन रवीना ने क्या बोला कि मेरे पास पांच लाख नहीं है, ये केस नंबर थ्री है। रवीना ने बोला मेरे पास पांच लाख नहीं है, मेरे पास ढाई लाख है। रवि बोला ढाई लाख तो दे। तो रवीना के पास से रवि ने ढाई लाख रुपए लिए, इसको और कितनी आवश्यकता है, और ढाई लाख की जरूरत है, तो ढाई लाख उसने उसके दूसरे फ्रेंड सिद्धार्थ के पास से लिए। मान लीजिए तो ढाई लाख सिद्धार्थ ने डाले, ढाई लाख डाले रवीना ने, पांच लाख तो रवि का है ही जिसने उसने एक कैफे ऑलरेडी खोल के रखा हुआ। इन दोनों का पैसा मिलके भी यहाँ पे एक दूसरा कैफे भी ओपन कर दिया गुजरात के अंदर। एम आई राइट और रॉन्ग? तो यहां पे क्या हुआ है, तीन पार्टनर बने हैं। निवेश टोटल कितना हुआ है, पांच लाख रवि ने खुद का डाला, पांच लाख इन दोनों ने मिलकर डाला, टोटल निवेश हुआ दस लाख रुपए का। यहाँ पे तीन लोग लेकिन खाने वाले हैं, रवि है, रवीना है और सिड है, यानी कि सिद्धार्थ। तो इसमें पार्टनरशिप क्या होगी, तीनों की सेम होगी? नहीं होगी। किसने कितना पैसा डाला उसके बेस पे होगी। यहाँ पे दस लाख में से रवि ने डाला है पांच लाख, पचास टका, तो रवि यहाँ पे भागीदार है पचास टका का। रवीना ने डाला टू पॉइंट फाइव लाख यानी कि पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस परसेंट यहाँ पे ओनर हुई रवीना, पच्चीस परसेंट ओनर हुआ सिद्धार्थ। तो मान लीजिए ये दोनों कैफे मिलके एक लाख रुपए महीने का कमा रहे हैं, तो पचास हजार जाएगा रवि को, पच्चीस हजार जाएगा रवीना को, पच्चीस हजार जाएगा सिद्धार्थ को।
Am I right और wrong? Am I right और रॉन्ग? सही है। तो ये तो हो गया ये। अब मान लीजिए जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं, जो बिलियन डॉलर की होती है, लाखों रुपए की होती है, अब उनको अगर मान लीजिए कि दस हजार करोड़ की, दस हजार करोड़ की एक कंपनी है, उसको नया प्लांट डालना है, उसको चाहिए सौ करोड़, तो एक दो बंदा तो देगा नहीं सौ करोड़, एक दो बंदा तो सौ करोड़ देगा नहीं। तो इसको क्या चाहिए कि मान लीजिए मैं अगर एक एक करोड़ देने वाले सौ बंदे ढूंढ लूं, एक एक करोड़ देने वाले सौ बंदे ढूंढ लूं तो क्या होगा? सही बात है, एक करोड़ देने वाले सौ सौ बंदे ढूंढ लो तो काम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। लेकिन इतना भी पैसा होना चाहिए ना। तो ये बोलता है कि अरे रे मैं क्या ही करूं, मेरे को चाहिए यहाँ पे ऐसा खासा पैसा, लेकिन मेरे पास लोग नहीं है। चीज़ क्या है कि लोगों यहाँ पे लोग एक्स वाई जेड खड़े हुए हैं जिनको इन्वेस्ट करना है किसी धंधे के अंदर, लेकिन ये भाई साहब उनको नहीं जानते जिससे उनको रीच आउट कर पाए कि भाई तुमको पैसा डालना है, मेरे को मेरे में डाल दो। इनका कनेक्शन इनसे नहीं है, इनका कनेक्शन इनसे नहीं है, दोनों के बीच में गैप है, दोनों के बीच में गैप है। जैसे हमको सब्जी लेना है, सब्जी वाले को सब्जी बेचना है, ना ही मेरे पास सब्जी वाला खड़ा है, ना ही सब्जी वाले के पास मैं खड़ा हूं, दानों का काम है। तो एक कॉमन पॉइंट पे जाना पड़ेगा। कैसा कॉमन पॉइंट? सब्जी मार्केट, जहां पे सब्जी वाला सब्जी लेके आएगा और खरीदने वाला खरीदने आएगा, यानी कि ये जो मार्केट है सब्जी मार्केट, ये हो गया कॉमन पॉइंट। तो अब मुझे हंड्रेड करोड़ रेज करने हैं, सब लोग तो एक करोड़ दे नहीं पाएंगे। मैं क्या करता हूं, एक काम करता हूं, इस हंड्रेड करोड़ के दस करोड़ पार्ट कर देता हूं। जैसे मैंने पांच लाख के दो पार्ट किए थे, ढाई ढाई लाख के, वैसे ही मैं सौ करोड़ के दस करोड़ पार्ट कर देता हूं। अगर दस लाख के दस पार्ट करूंगा तो एक पार्ट का एक लाख रुपए आएगा। वैसे मैं सौ करोड़ के दस करोड़ पार्ट करता हूं तो एक पार्ट दस रुपए का होगा, कह सकते हैं ये मैंने इसके दस एक करोड़ पार्ट मान लीजिए कि हमने एक करोड़ इसके पार्ट बनाए हैं, तो एक का भाव क्या होगा, एक पार्ट का भाव सौ रुपए। तो मैं यहां पे आ गया लेने के लिए कि भाई मैं मार्केट में बैठा हूं आराम से, सब्जी मार्केट में, कि मेरे पास मेरी कंपनी के इतने पार्ट्स हैं, मतलब मैं यहाँ पे मेरी कंपनी का रेस करना है कैपिटल, मेरे को धंधा बढ़ाना है, अगर आपको मेरी कंपनी अच्छी लगे तो इसमें बाय कर सकते। आप बोलेंगे कितना डालना है। देखिए एक मेरे पास एक करोड़ पत्ते हैं, एक पत्ते का भाव सौ रुपये है, आप मिनिमम सौ रुपये डाल सकते हैं, मैक्सिमम जितने आपको चाहिए पत्ते दूंगा मैं। एक पत्ता मतलब एक शेयर, आप एक पत्ता लेके जाएंगे, सौ पत्ता लेंगे, आप उस कंपनी के भागीदार तो हो ही गए। परसेंटेज यहाँ पे कम हो जाएंगे, सीधी बात है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप आधा डालेंगे तो पचास परसेंट का भागीदार होगा। समझ आ रहा है पार्टनरशिप की बात? तो यहाँ पे इसने एक करोड़ पार्ट बना रही है। अब पार्ट बनाने के लिए एक करोड़ लोग ढूंढेंगे कहां से? तो ये क्या गया, ये भाई साहब गए एक सब्जी मार्केट के अंदर, सब्जी मार्केट के अंदर, और मैं यहाँ पे एक इंसान खड़ा हूं रवि नाम का, मुझे किसी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करना, लेकिन मैं जानता ही नहीं हूं कैसे करना है।
जानता ही नहीं तो मैं भी गया इस मार्केट के अंदर। यहाँ पे जो कंपनी वाला है, समझिएगा आराम से, बहुत शांति से समझा रहा हूँ, कंपनी वाला है वो भी एक कॉमन पॉइंट पे गया, और जो बायर है जिसको इन्वेस्ट करना है लेकिन पता नहीं कैसे रीच करना है, वो भी एक कंपनी के पास, एक मार्केट के अंदर गया। उस मार्केट को हम कहते हैं Share market. शेयर मतलब पार्टनरशिप। तो आप क्या कीजिए सर कि मेरे पास सौ रुपए का एक शेयर है, ऐसे मेरे पास एक करोड़ शेयर है, क्योंकि मुझे चाहिए सिर्फ हजार सौ करोड़, सौ करोड़ से मेरा काम हो जाएगा, मैं उतना लेने के लिए मार्केट में बैठा हुआ हूं। मैं एक करोड़ यहाँ पे फल लेके बैठा हुआ हूं, एक फल का प्राइस सौ रुपए है। मैं बोलूंगा ठीक है भाई साहब मुझे दस फल दे दो, दस शेयर दे दो। बोला ठीक है, लाओ हजार रुपए। मैंने इसकी कंपनी में हजार रुपए डाले, इसने हजार रुपए लिए। ऐसे करते करते ये एक करोड़ पत्तियां बेच देगा। जरूरी नहीं कि एक करोड़ लोग लेंगे, एक बंदा दस पत्ती ले सकता है, सौ पत्ती ले सकता है, हजार पत्ती ले सकता है। तो नंबर ऑफ इन्वेस्टर, यहां पे मैं एक इन्वेस्टर बन गया कि मैंने इन्वेस्ट किया। मेरा एक दोस्त है सिद्धार्थ, उसने यहां पे सौ पत्ती ली, सौ इंटू सौ, दस हजार रुपए डाले इसने, तो ये भी इसका इन्वेस्टर बन गया, तो ये सेकंड इन्वेस्टर। ऐसे मेरे ख्याल से एक आध लाख जितने इन्वेस्टर बन सकते हैं, करेक्ट। तो कंपनी का काम क्या होगा, कंपनी को पैसे मिल गए, हम लोग जो गरीब इंसान हैं, जो छोटे निवेशक हैं, उनको मिल गया क्या, पार्टनरशिप, कंपनी के अंदर पार्टनरशिप कर सकते हैं। अभी हम क्या किए, इसको बाय कर लिए, हमको कोई फिक्स इनकम मिलेगा क्या? नहीं। याद कीजिए वो रवीना वाला सिस्टम, अगर कंपनी प्रॉफिट करेगी, अगर कंपनी प्रॉफिट करेगी तो मुझे पैसा मिलेगा। अब एग्जाम्पल के लिए मान लो सौ लोगों ने मिलके दो सौ करोड़ की कंपनी खड़ी की है, सौ लोगों ने मिलके, यानी कि सौ इन्वेस्टर है, दो सौ करोड़ की कंपनी की है, सबका सेम पार्टनरशिप, यानी कि एक बंदे का एक टका है, एक बंदे ने दो करोड़ डाला है, ऐसा सौ लोग मिलके दो सौ करोड़ डालेंगे, कंपनी खड़ी कर दी है। ये कंपनी सालाना दो करोड़ का प्रॉफिट करती है, तो सब बंदे को दो दो लाख रुपए मिलेंगे, करेक्ट। तो यहां सेम है कि कंपनी प्रॉफिट करेगी तो जो हम बायर है उनको पैसा मिलेगा, ठीक है। जो प्रॉफिट है वो जब बांटा जाएगा कि देखिए प्रॉफिट मस्त इस बार हमने किया सौ करोड़ का, हमारे जो दो करोड़ इन्वेस्टर उनको सबको पैसा मिलेगा पार्टनरशिप का। वो पैसा किस फॉर्म में मिलेगा उसको क्या बोलेंगे हम, प्रॉफिट लिया वो नहीं, उसको हम वर्ड यूज करेंगे डिविडेंड। इसको पूरा समझेंगे हम, जस्ट दिमाग में वर्ड डाल दीजिए, ऐसा कुछ आएगा तो आपको याद आ जाए, अच्छा जो कंपनी ने प्रॉफिट किया, जिस कंपनी में हमारा निवेश है उसने प्रॉफिट किया, तो हमारा जो भागीदारी बनता था, हमारा जो पार्टनरशिप बनता था, उसके हिसाब से हमको हमारा शेयर मिला, पैसा मिला, जो महीने में प्रॉफिट किया उसके हिसाब से वो जो मुझे दिया गया उसको हम वर्ड यूज करते हैं डिविडेंड अथवा पार्टनरशिप का पैसा, जो प्रॉफिट का पैसा आया हाथ में वो।
तो इसको हम बोलते हैं Share market. Share market का मतलब हम किसी कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हैं। अब इसका दूसरा रीजन भी ये हो सकता है कि मान लीजिए मैं एक बंदा हूं रवि करके, अब दूसरा पर्सपेक्टिव समझाता हूं आपको क्यों इसमें करना चाहिए। मेरे, मैं एक जॉब करता हूं, मेरी बहुत इच्छा है कि भाई साहब मैं एक कार कंपनी खोलूं, कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी खोलूं, लेकिन मेरे को डर है कि पैसा इतना कहाँ से आएगा, सौ करोड़ रुपए चाहिए, चली नहीं चली, मुझे एक्सपीरियंस नहीं, मुझे लोग हायर करने पड़ेंगे, लोन लेनी पड़ेगी, मेरी जॉब छूट जाएगी तो मैं घर वालों को खिलाऊंगा कैसे, कैसे करूंगा सब कुछ। लेकिन मुझे बिजनेस करना है, कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी करनी है, एक ईवी में जाना है मस्त, तो कैसे करूंगा? उन सब के लिए Share market है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए कोई कार की कंपनी जैसे टाटा मोटर्स एग्जांपल, उनको पैसे चाहिए एक्सपांशन के लिए, आप दे दो जितने आपके पास है शेयर ले लो उनके, कि मेरे पास एक लाख रुपए पड़े हैं, मैं एक लाख रुपए आपके शेयर लेता हूं, एक लाख का निवेश आपकी कंपनी में करता हूं, तो मैं तो बिजनेस कर रहा हूं, क्योंकि मेरे हिसाब से मेरी तरफ से टाटा मोटर्स बिजनेस कर रही है, वो प्रॉफिट बनाएगी तो मुझे पैसा मिलेगा, मेरी जॉब भी चलती है, मुझे कोई मेहनत भी नहीं करनी, मेहनत करेंगे टाटा वाले, मुझे कुछ नहीं करना, मैंने पैसा दे दिया मेरा काम खत्म, महीने पैसे दे दिया मेरा काम खत्म, मेहनत करेगा टाटा। लेकिन मैं बिजनेस ओनर तो हूं, मेरे पास कार मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी है, उसके अंदर मैं एक ओनर हूं, छोटा सा पार्टनर हूं। बात सही, मेरा सपना पूरा हो गया बिजनेस करने का, मेरी जॉब भी चल रही है, मैं खुशहाल से महीने का कमा भी रहा हूं, और मन किया तो दर महीने इसमें दस हज़ार और डाल रहा हूं, अपनी पार्टनरशिप बढ़ा रहा हूं, क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस आ रहा है कि ये तो और ऊपर जाएगी। ये सेकंड पर्सपेक्टिव है Share market का। तो जो लोग बोलते हैं मार्केट गैम्बलिंग है, यहाँ पे बताइए कैसे गैम्बलिंग है ये, कैसी गैम्बलिंग है ये, गैम्बलिंग कैसी है ये? यहाँ पे तो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए कि मुझे लगता है कि भाई साहब आने वाले दस साल में ये जो डिलीवरी बिजनेस है वो बहुत ऊपर जाएगा, मैं डाल देता हूँ जोमेटो के अंदर, उनका ब्लिंकिट बहुत ऊपर जाएगा। मुझे लग रहा है कि भाई साहब कंफर्ट का पैसा लोग देंगे, डाल दिया मैं उसके अंदर। लोग पिज्जा बहुत खाएंगे आने वाले दस साल के अंदर, डाल दो डोमिनोज के अंदर। जुबिलेंट फूड वर्क्स यहाँ की कंपनी जो डोमिनोज को मैनेज करती है, फूड चेन को, समझे आप। Share market का मतलब हम बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। जो हमारा सपना था कि हम ये बिजनेस खोले, नहीं खोल पाए, तो हम उसके अंदर इन्वेस्ट कर लेते हैं। वो लोग करेंगे, मुझे नहीं करना है, मैं तो पैसा डाल दूंगा, मेरा काम खत्म, मुझे पैसा बस मिलता रहेगा अगर वो प्रॉफिट करते रहेंगे तो। I hope इतना सब कुछ ज्ञान के बाद आपको ये टर्म Share market क्लियर हो गया होगा। इसको हम और डिफरेंस में ये वर्ड आपको क्लियर होना चाहिए, उसके बाद ही आगे हम बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला वीडियो खत्म होता है। कोई भी आपके डाउट हो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं, एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई मिल जाएगा। धन्यवाद।